संगत जी, आज ये समागम बाबा हरदेव सिंह जी महाराज को समर्पित हैं। आइए उनको श्रद्धांजलि दें। क्या दूं तुमको श्रद्धांजलि मैं, क्या भेंट करूं श्रद्धा के सुमन। हे युगदृष्टा हरदेव जी, तुमको कोटि बार नमन। तुम नया जो करना चाहते थे, तजपूर नए का वर्ण किया, हरदेव का चोला छोड़ दिया, माँ सविंदर का चोला पहन लिया। माँ सविंदर के साय में फल फूल रहा है ये उपवन। हे युगदृष्टा हरदेव जी, तुमको कोटि बार नमन। आ गुरु की शरण में तुझे नाम धन मिले, कोई चुरा ना सके एक ऐसा रतन मिले। सासंगा जी, आज दास आपसे एक बात कहना चाहता है कि भक्ति में उम्र की कोई सीमा नहीं होती कि आप 50 से 60 साल के अंदर ही भक्ति कर सकते हैं, या 40 से 50 साल के अंदर ही भक्ति कर सकते हैं, या अगर आप युवा हैं आप तभी भक्ति कर सकते हैं। सासंगा जी, भक्ति बालकपन में भी हो सकती है। इतिहास इस बात का गवाह है। इतिहास के पन्नों को पलट कर देखिए, बालक ध्रुव की कहानी आप सभी ने सुनी होगी। आज तो हम बड़े खुश नसीब हैं कि इस दातार ने हमें ज्ञान बड़े ही सहज अवस्था में दे दिया है, जबकि इस ज्ञान को पाने के लिए कितने ऋषि मुनियों ने तपस्या करी, फिर भी उनको ये ज्ञान नहीं मिला। तो हमें दातार का शुक्रिया अदा करना चाहिए। और अगर आपको ये ज्ञान पाना है तो घूंघट हया का उठाना पड़ेगा, तकब्बर से दामन छुड़ाना पड़ेगा। अगर चाहते हो दिल का दिया करना है रोशन, तो शबा की शोबत में आना पड़ेगा।
वाह।